जब भी हम लोग money plant cuttings को लगाते हैं तो बहुत बार कंप्लेंट आती है कि money plant की कटिंग जो है वो अच्छी तरह से जो है मिट्टी के अंदर ग्रो नहीं कर पाती क्योंकि उनमें rotting की प्रॉब्लम आने लगती है। आप देख सकते हैं मेरा ये money plant का जो कटिंग है जिसको मैंने पानी के अंदर जो है इसकी रूट प्रोपोगेट की है, आप देख सकते हैं इसमें भी एक्चुअली rotting का प्रॉब्लम आया था। तो ये जो ब्लैक ब्लैक एरिया आप देख रहे हैं ना, ये एक्चुअली rotting की वजह से ही हुआ था। ओके, सो क्या करना है ना हमको, जो हमारा पॉट होता है, ओके, उसके अंदर जब भी हम ये money plant को आ, आ, उसके अंदर जब हम इसको ग्रो करने के लिए इंसर्ट करते हैं तो हमको उसको बहुत ज़्यादा डीप इंसर्ट नहीं करना है। ओके, मुश्किल से एक सेंटीमीटर। तो देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। सिंस ये जो money plant के जो रूट्स होते हैं ना, वो अगर सरफेस को टच भी कर लेते हैं, सॉइल सरफेस को, तो भी वो अपना जो रूट है वो बहुत अच्छी तरह से ग्रो करने लगते हैं और सॉइल के अंदर चले जाते हैं और money plant जो है अच्छी तरह से सॉइल को पकड़ लेता है। तो इसलिए हमको money plant को बहुत ज़्यादा डीप जो है उसको इंसर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। देखिए सिर्फ इतना ही हमको करना है। ओके, थोड़ा बहुत मुश्किल से आधा सेंटीमीटर टू एक सेंटीमीटर उसके अंदर डाल के उसके ऊपर जो मिट्टी है वो हम अच्छी तरह से इस तरह से उसके ऊपर स्प्रेड कर देंगे। ओके, और money plant हमारा सेट हो जाएगा। अब इसके ऊपर जो है मैं थोड़ा सा पानी डाल देता हूँ। देखिए ये अच्छी तरह से सेट हो गया है। ओके, अब जो है इसको अच्छी तरह से थोड़ा और सेटिंग करने के लिए मैं इसके ऊपर थोड़ा सा पानी अच्छी तरह से स्प्रेड कर देता हूँ। ओके, तो जब भी हम नई कटिंग को ग्रो करना चाहते हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा पानी नहीं यूज़ करना है। थोड़ा बहुत ऊपर का जो सरफेस का पार्ट है उसको हमें गीला कर देना। देखिए इस तरह से। ओके, अच्छे से उसका सरफेस अगर गीला हो गया तो हमारा काम हो जाता है। ओके, यहाँ पर मैंने जो सॉइल मिक्स लिया है वो एक जनरल सॉइल मिक्स है जिसमें cocopeat, vermi compost, soil mixture और जो परलाइट है वो इक्वल क्वांटिटी में है। देखिए प्रॉब्लम क्या होता है ना, जो अगर हम जब भी ज़्यादा पानी इसमें डालते हैं ना तो ऊपर का जो टॉप सॉइल है वो तो इजीली ड्राई हो जाता है, लेकिन अंदर का जो सॉइल है वो आसानी से ड्राई नहीं होता क्योंकि money plant हम घर के अंदर रखते हैं और यही प्रॉब्लम होता है stem rotting का। सो इस बात का हमें ध्यान रखना है, अगर हम उसको ज़्यादा डीप करेंगे तो मुश्किल हो जाएगा।